अस्सलाम वालेकुम YouTube, welcome to Biblio Boot. आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि public opinion क्या होता है। अगर आप जानना चाहते हैं कि प्रोपेगेंडा क्या होता है तो उसके लिए सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मैं आपको public opinion के बाद प्रोपेगेंडा का टॉपिक स्टार्ट करके आपको समझा सकूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो वेल एंड गुड, अगर नहीं किया तो काइंडली जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और उसके साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी नई से नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलें देखते हैं कि public opinion क्या है। Public opinion simply views of the people है, किसी भी कम्युनिटी में या किसी भी कंट्री के अंदर रहने वाले लोगों की व्यूज़। और व्यूज़ किससे रिलेटेड? किसी भी किस्म के issue से रिलेटेड, और वो issue जिसका ताल्लुक डायरेक्टली या इनडायरेक्टली public से हो, यानी कोई भी ऐसा issue जिससे public का कोई ताल्लुक है, उस वक्त public के जो व्यूज़ होंगे उसे हम क्या कहेंगे? Public opinion कहेंगे। अब public opinion तो समझ आ गई बात की कि भाई simply views of the people क्या है, public opinion. लोग क्या सोचते हैं किस चीज़ के बारे में, किसी issue से रिलेटेड उनका क्या बयान है, इसे हम क्या कहेंगे? Public opinion कहेंगे। अब इसमें हम देख लेते हैं कि कौन कौन से एलिमेंट्स का होना ज़रूरी है public opinion के बनने के लिए। तीन एलिमेंट्स का होना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पहला है जी कम्युनिकेशन चैनल्स। कम्युनिकेशन चैनल क्या इंटरपर्सनल भी हो सकता है और मैस मीडिया भी हो सकता है। इंटरपर्सनल मतलब अगर दो लोग आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं तो उसके लिए इंटरपर्सनल होगा, और अगर एक बहुत ही ज़्यादा मैस मैस अगर एक मैस सोसाइटी से बात की जा रही हो तो उसके लिए फिर हमें मीडिया का होना ज़रूरी है, मैस मीडिया का। अब कम्युनिकेशन जो होता है वो क्या करता है, वो public को issue के साथ लिंक करता है या फिर वो एक public के अंदर जो मेंबर्स होते हैं डिफरेंट उनको आपस में लिंक कर सकता है। और इनका इसका होना ज़रूरी है क्योंकि इससे क्या होता है कि जो opinion होता है वो फैलता है और वो अपनी राय पकड़ता है। अब हम देख लेते हैं कि issue क्या होता है। issue का मतलब है कि जब कोई एक और एक्सेप्टेड आंसर ना हो, सही जवाब ना हो किसी चीज़ का, उसे हम क्या कहेंगे? issue कहेंगे। यानी कि अगर हम कहें कि हम पिज़्ज़ा खाने जा रहे हैं, वो बहुत सारे दोस्त हैं दस पंद्रह, तो वो सब हर एक कोई अपना अपना रेस्टोरेंट बता रहा है, यानी एक सही जवाब और एक वाहिद आंसर हमारे पास नहीं है। उस वक्त जो सिचुएशन क्रिएट होगी उसे हम issue कहेंगे। और public क्या है? Public वो लोग जिनके दरमियान में वो issue अराइज हो रहा है। अब वो क्या कौन होंगे? जैसे मैंने पिज़्ज़ा की एग्जांपल दी तो वहाँ पर जो हम दोस्त बैठे हैं पंद्रह सोलह, तो हम सब क्या होंगे? Public होंगे। उम्मीद करता हूँ आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी और समझ भी आई होगी। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको हमारी नई से नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अल्लाह हाफिज़।